Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज में आगे बढ़ते हैं और आज के सेशन में हम 9 फरवरी के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको daily current affairs की पीडीएफ चाहिए तो आप Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल से या फिर Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी पीडीएफ को कलेक्ट कर सकते हैं। आज के Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक के अनुसार वर्तमान में रेपो रेट क्या है? देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमें रेपो रेट को समझना पड़ेगा कि रेपो रेट एक्चुअल में होता क्या है। तो देखिए कमर्शियल बैंकों को जब लोगों को लोन देना होता है तो उनको भी पैसे की ज़रूरत होती है और ये पैसा उनको मिलता है आरबीआई से। तो आरबीआई कमर्शियल बैंकों को जिस रेट पर, जिस इंटरेस्ट रेट पर ब्याज पर पैसा देता है वो कहलाता है रेपो रेट। तो भारतीय रिजर्व बैंक के अनुसार वर्तमान में जो रेपो रेट है, मतलब आरबीआई जिस रेट पर कमर्शियल बैंक को लोन देगी वो है 6.5%। आंसर हो जाएगा आंसर बी। थोड़ा सा पेचीदा है, समझने की कोशिश कीजिएगा कि मैंने क्या कहा है। तो ये रेपो रेट है जो 6.5% है फ्रेंड्स। 8 फरवरी को ही आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति ने मौद्रिक नीति का ऐलान किया है देश की, जिसमें रेपो रेट 6.5% निर्धारित की गई। यह छठी बार है फ्रेंड्स की रेपो रेट में आरबीआई के द्वारा या उसकी मौद्रिक नीति समिति के द्वारा कोई भी चेंजेस नहीं किया गया। अब यहां पर देखिए हमें मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में एक्चुअल में पता होना चाहिए। तो भारत में ब्याज दर के निर्धारण के लिए, ताकि उसे और अधिक उपयोगी बनाया जा सके, इस प्रोसेस को ट्रांसपेरेंट बनाया जा सके, इसलिए गठित की जाती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। 2016 में पहली बार इसका गठन किया गया था। 6 सदस्य होते हैं इसमें, 3 आते हैं आरबीआई से और 3 लोगों को केंद्र सरकार के द्वारा नियुक्त किया जाता है। यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का गठन किया जाता है ताकि repo rate, reverse repo rate या फिर भारत में भुगतान संतुलन को नियंत्रित किया जा सके। यहाँ पर आरबीआई के गवर्नर की बात करें तो वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर के पद पर शक्तिकांत दास है। क्वेश्चन हमारा वर्तमान रेपो रेट पर है, तो याद रखिएगा आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने वर्तमान में 6.5% रेपो रेट का निर्धारण किया है, जो कि लगातार छठवीं बार एक जैसी रही है। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट देता हूं फ्रेंड्स। आप सभी के लिए Crazy GkTrick के रूट एप्लीकेशन पर हमारे जीएस फाउंडेशन का आरंभ 2.0 बैच शुरू होने वाला है। स्पेशली ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये बैच बहुत ही बेनिफिट करने वाला है, क्योंकि स्पेशली जो फोकस इस बैच में हमारा होने वाला है वो आंसर राइटिंग पर रहेगा। आप सभी जानते हैं सेंट्रल में यूपीएससी या स्टेट में जो पीसीएस की एग्जाम है वहां पर आंसर राइटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो पूरे बैच को आंसर राइटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ही डिजाइन किया गया है। कुछ एडिशनल सब्जेक्ट भी एड ऑन किए गए हैं यहाँ पर, जैसे Foreign affairs, Indian society, disaster management, ये आपके लिए एडिशनल सब्जेक्ट है जो कि आपको पहले आरंभ बैच में नहीं मिले थे और इस आरंभ 2.0 में आपके लिए यहाँ पर ऐड किए गए हैं। आप पूरा बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इंडिविजुअली किसी सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं तो आप उसमें भी इजीली इनरोल कर सकते हैं रूट एप्लीकेशन पर जाकर। वहां पर इंडियन पॉलिटी मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। अगर आप इंडियन पॉलिटी को डेप्थ में पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरा ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ईजिली आप प्ले स्टोर से रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर इंडियन पॉलिटी का लाइव बैच आप सभी के लिए अवेलेबल है, जहां पर पूरे बैच में आपको लाइव क्लासेस मिलने वाली है और लाइव क्लासेस बाद में आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी अवेलेबल होगी। क्लास नोट्स भी दूंगा मैं आपको, साथ ही साथ टेस्ट सीरीज जितने भी टॉपिक हम पढ़ेंगे उसके टेस्ट भी आपको वहीं पर एप्लीकेशन में अवेलेबल हो जाएंगे, जिनको आप इजीली लगाकर अपना परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं। I hope update अच्छा लगा होगा। बिना देर किए रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से और आप किसी भी सब्जेक्ट में इनरोल कर सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, दोस मोचे महोत्सव किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? यहाँ पर देखिए दोस मोचे महोत्सव की बात करें तो यह लद्दाख राज्य में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। वैसे लद्दाख यूनियन टेरिटरी है तो यूनियन टेरिटरी लद्दाख का एक प्रमुख त्योहार है दोस मोचे महोत्सव। यहीं पर जब महोत्सव का आयोजन किया जाता है, पहले तो ये समझिए कि यह बौद्ध धर्म से संबंधित महोत्सव है और इसका आयोजन फरवरी के दूसरे सप्ताह में किया जाता है। मतलब वर्तमान में इसका आयोजन किया जा रहा होगा भारत के लद्दाख राज्य में। अब यहाँ पर जो नृत्य किया जाता है दोस मोचे महोत्सव के दौरान, वो कहलाता है भारत में मुखोटा नृत्य। तो कभी आपसे क्वेश्चन ऐसा भी पूछ ले कि मुखोटा नृत्य कहाँ पर प्रचलित है, तो ये भारत के लद्दाख राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है जो कि लद्दाख में दोस मोचे महोत्सव के दौरान किया जाता है। यहाँ पर बौद्ध धर्म के जो अनुयायी होते हैं, इस महोत्सव के दौरान, इस फेस्टिवल के दौरान बुरी आत्माओं से बचने के लिए या फिर बुरी किस्मत को टालने के लिए अपने जो भी इष्ट हैं, देवता हैं, उनकी आराधना करते हैं, उनसे प्रार्थना करते हैं। तो दोस मोचे महोत्सव या फेस्टिवल मनाया कहाँ जाता है, तो याद रखिएगा ये केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का बहुत ही महत्वपूर्ण त्योहार है जो कि हर साल फरवरी के दूसरे सप्ताह में बौद्ध धर्म के अनुयायियों के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, इसके बाद आइए विश्व रक्षा प्रदर्शनी 2024 में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? पहले यहां पर हम ये समझते हैं कि वर्ल्ड डिफेंस एग्जीबिशन 2024 का आयोजन कहां किया गया। तो इसका आयोजन किया गया हाल ही में 4 से लेकर 8 फरवरी 2024 तक सऊदी अरब के रियाद में। सऊदी अरब के रियाद में विश्व रक्षा प्रदर्शनी 2024 का हाल ही में आयोजन किया गया, जिसमें भारत का प्रतिनिधित्व किया है अजय भट्ट ने। अब आपके दिमाग में आएगा कि अजय भट्ट कौन? तो देखिए फ्रेंड्स, अजय भट्ट की बात करें तो ये भारत के रक्षा राज्य मंत्री के पद पर हैं वर्तमान में, जिन्होंने हाल ही में 5 दिवसीय विश्व रक्षा प्रदर्शनी 2024 में सऊदी अरब के रियाद में भारत का प्रतिनिधित्व किया।
डिफेंस टेक्नोलॉजी से संबंधित अलग अलग जितने भी वेपन्स हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, उनका एग्जीबिशन लगाया जाता है वर्ल्ड डिफेंस एग्जीबिशन में। 2024 में इसका आयोजन कहाँ हुआ? सऊदी अरब के रियाद में। सेवेंथ इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस 2024 निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया जा रहा है? पहले ये समझिए कि इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस का आयोजन क्यों किया जाता है। तो हिंद महासागर के निकट जितने भी देश है फ्रेंड्स, उनके मध्य में रक्षा सहयोग स्थापित करना, शांति स्थापित करने के उद्देश्य से, ऐसे मुद्दों पर चर्चा करने के उद्देश्य से इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया जाता है। इस साल 2024 में ये सेवेंथ इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस है फ्रेंड्स, जिसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में किया जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में 9-10 जनवरी को दो दिवसीय इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया जाएगा। 2024 में ये सेवेंथ एडिशन है, इसे भी याद रखिएगा। भारत की ओर से भारत के विदेश मंत्री doctor S Jaishankar seventh Indian Ocean conference में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। यहाँ पर थीम की बात कर लेते हैं तो towards a stable and sustainable Indian Ocean seventh Indian Ocean conference 2024 की थीम है। आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो आयोजन किया जा रहा है पर्थ में, जो कि ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस की शुरुआत 2016 में की गई थी। पहली बार इसका आयोजन सिंगापुर में हुआ था और last sixth Indian Ocean conference का आयोजन बांग्लादेश के ढाका में किया गया था। अब सेवेंथ इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस का आयोजन 2024 में ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। Wild life photographer of the year people choice award 2023 किसे प्रदान किया गया? देखिए फ्रेंड्स, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय wild life photographer of the year people choice award 2023 की घोषणा की गई और यह पुरस्कार 2023 के लिए दिया गया है नीमा सरीखानी को। नीमा सरीखानी की बात करें तो ये ब्रिटिश फोटोग्राफर है फ्रेंड्स। इन्होंने एक पिक्चर क्लिक की है, यहाँ पर आप इमेज देखिए, जहाँ पर एक ध्रुवी भालू एक बर्फ के टीले पर सो रहा है। यहाँ पर देखिए, इस पिक्चर को अगर आप थोड़ा सा गौर से देखेंगे तो कहीं ना कहीं यह ग्लोबल वार्मिंग के जो दुष्प्रभाव है उनको शो कर रही है। मतलब ग्लोबल वार्मिंग ने इंसानों को तो प्रभावित किया ही है, साथ ही साथ कहीं स्पीशीज के जीवन पर भी खतरा आया है ग्लोबल वार्मिंग के कारण। तो ये सीख देती है, ये बताती है ये पिक्चर जो खींची है नीमा सरीखानी ने। ब्रिटिश फोटोग्राफर है, इसीलिए हाल ही में इन्हें wild life photographer of the year people choice award 2023 से सम्मानित किया गया। यह प्रतियोगिता 2023 के लिए जो थी वो लंदन में आयोजित की गई थी, जिसमें 95 अलग अलग देशों के फोटोग्राफर्स ने भाग लिया था और इसमें अवार्ड जीता है नीमा सरीखानी ने, ब्रिटिश फोटोग्राफर है।
इसके बाद हाल ही में किस अफ्रीकी देश ने नगोया प्रोटोकॉल अपनाया है? नगोया प्रोटोकॉल को अपनाया है कैमरून ने। कैमरून की बात करते हैं तो ये एक अफ्रीकी देश है कैमरून, इसने हाल ही में नगोया प्रोटोकॉल को अपनाया है। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हमें नगोया प्रोटोकॉल को समझना पड़ेगा कि नगोया प्रोटोकॉल एक्चुअल में क्या है। तो पहले इसी की बात करते हैं। नगोया प्रोटोकॉल एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, एग्रीमेंट है। जापान के नगोया में जब कॉप टेन की बैठक हुई थी 29 अक्टूबर 2010 को, तब नगोया प्रोटोकॉल अस्तित्व में आया था। आगे चलकर सदस्य देशों के मध्य में इसे लागू किया गया, प्रभावी किया गया 12 अक्टूबर 2014 को। अब है क्या? तो देखिए, इस ट्रीटी के माध्यम से, इस एग्रीमेंट के माध्यम से जितने भी जेनेटिक रिसोर्सेस हैं, जैसे प्लांट, एनिमल या फिर माइक्रोजेनिज्म, इनके उपयोग से उत्पन्न होने वाले जितने भी लाभ हैं, जितने भी प्रॉफिट होंगे, उनका उचित उपयोग किया जाएगा और इसके अलावा सदस्य देशों के मध्य में उनकी ज़रूरत के अकॉर्डिंग इन चीज़ों को बांटा जाएगा। मतलब फेयर और इक्विटेबल शेयरिंग की जाएगी। जितने भी बेनिफिट होंगे आनुवंशिक संसाधनों से, ये सभी सदस्य देशों के मध्य में फेयर और इक्विटेबली बांटे जाएंगे, शेयर किए जाएंगे। ये है नगोया प्रोटोकॉल जो कि 2014 में अस्तित्व में आया था। अब इसी उद्देश्य से कैमरून, जो कि अफ्रीकी देश है, उसने भी नगोया प्रोटोकॉल को अपनाया है। तो नगोया प्रोटोकॉल में शामिल होने वाला सबसे लेटेस्ट देश कौन सा हो गया? अफ्रीकी देश कैमरून। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चर्चित मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोग्राम किस मंत्रालय की पहल है? देखिए, मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोग्राम की बात करें तो ये भारत में मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की एक पहल है। आंसर सी करेक्ट हो जाएगा। अभी सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट ने संस्कृति मंत्रालय की इस पहल के तहत भारत के सभी गांवों की मैपिंग और डॉक्यूमेंटेशन करने का निर्णय लिया है। मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोग्राम को भारत की मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने जुलाई 2023 में लास्ट ईयर ही शुरू किया था, जिसका उद्देश्य भारत के सभी 29 राज्य और 7 यूनियन टेरिटरीज में फैले हुए जितने भी साढ़े छह लाख गांव हैं उनका सांस्कृतिक मानचित्रण करना या फिर कल्चरल मैपिंग करना। यह उद्देश्य है मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोग्राम का। इस कार्यक्रम में गांव की जो कलाएं हैं, जितनी भी शिल्प कलाएं हैं या फिर जितने भी हिस्टोरिकल प्लेसेस है, पारिस्थितिकी वाले जितने भी प्लेसेस हैं, उन सभी की जानकारी इकट्ठी की जाती है एक पर्टिकुलर पोर्टल पर। तो ये योजना या कार्यक्रम है मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोग्राम, शुरू किया गया था जुलाई 2023 में और अब सेंट्रल गवर्नमेंट इसके तहत भारत के सभी गांवों की मैपिंग और डॉक्यूमेंटेशन का काम कर रही है। किस मिनिस्ट्री का कार्यक्रम है ये भी याद रखिएगा, तो ये भारत में मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की एक पहल है।
देखिए फ्रेंड्स, आप सभी के लिए हमारे करंट अफेयर की ईयरली ई बुक शंखनाद आपके लिए अवेलेबल है। पूरे फरवरी तक अपडेटेड ये बुक आपको मिलने वाली है, जहां पर बजट 2024 भी इंक्लूड है। अयोध्या के राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से संबंधित जो क्वेश्चन है वो भी यहां पर इंक्लूड किए गए हैं। तो आप अगर हार्ड कॉपी ऑर्डर करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां पर जाकर आप बुक को ऑर्डर कर लीजिए, डायरेक्ट बुक आपके घर आ जाएगी। और अगर आप ई बुक ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको रूट एप्लीकेशन पर और इसके अलावा Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर Yearly Current Affairs Shankhnaad की ई बुक भी अवेलेबल है। आप इजीली दोनों सोर्सेज से जाकर बुक भी ऑर्डर कर सकते हैं और ई बुक भी ऑर्डर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, fourth Khelo India university games का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो fourth Khelo India university games का आयोजन किया जाएगा भारत के असम राज्य में। आंसर सी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए 19 से लेकर 29 फरवरी 2024 तक fourth Khelo India university games का आयोजन किया जाने वाला है। Fourth Khelo India university games में टोटल 20 स्पोर्ट्स को शामिल किया गया है, जिसमें 200 से अधिक यूनिवर्सिटी के एथलीट पार्टिसिपेट करने वाले हैं। ये यूनिवर्सिटी लेवल के गेम्स है फ्रेंड्स, जिनकी शुरुआत 2020 में की गई थी और इनका आयोजन भारत में युवा मामले और खेल मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। सबसे पहली बार खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की शुरुआत 2020 में की गई थी और पहली बार इसका आयोजन भारत के ओडिशा राज्य में किया गया था। आगे चलकर 2022 में second Khelo India university games का आयोजन कर्नाटक में और last year third Khelo India university games का आयोजन उत्तर प्रदेश राज्य में किया गया था, जिसमें विनर पंजाब यूनिवर्सिटी की टीम रही थी। और अब 2024 में fourth Khelo India university games का आयोजन भारत के असम राज्य में किया जाएगा। किस राज्य में Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant की स्थापना की जाएगी? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट भी है, नोट कर लीजिएगा friends. Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant की स्थापना भारत के हरियाणा राज्य में की जाएगी। हरियाणा के यमुनानगर में Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant की स्थापना भेल मतलब भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के द्वारा की जाएगी और इसकी विद्युत उत्पादन क्षमता 800 मेगावाट होगी। यहाँ पर देखिए थर्मल पावर प्लांट को आपको समझ लेना चाहिए कि ये क्या है। तो देखिए ऐसे पावर प्लांट जहां पर कोयले और पानी की मदद लेकर, मतलब स्पेशली कोयले से बिजली बनाई जाती है, तो ये पावर प्लांट कहलाते हैं थर्मल पावर प्लांट। भारत के सबसे पहले थर्मल पावर प्लांट की बात करें तो ये Hussain Sagar thermal power station है, जो कि तेलंगाना के हैदराबाद में स्थापित किया गया था 1920 में। अब यहाँ पर हमारा question Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant से है, तो ये कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो 800 मेगावाट का ये थर्मल पावर प्लांट भारत के हरियाणा राज्य में स्थापित किया जाएगा। किसके द्वारा, ये क्वेश्चन पूछे तो भेल के द्वारा।
ओके, इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए, कार टी सेल थेरेपी का इस्तेमाल किस बीमारी में किया जाता है? तो देखिए कार टी सेल थेरेपी की बात करें फ्रेंड्स तो इसका यूज किया जाता है कैंसर सेल्स को खत्म करने के लिए, मतलब कैंसर डिसीज के इलाज के लिए कार टी सेल थेरेपी का यूज किया जाता है। चर्चा में इसलिए है क्योंकि हाल ही में इस थेरेपी के द्वारा एक कैंसर मरीज को ठीक भी किया गया है। कैंसर डिसीज के इलाज के लिए जो चार करोड़ तक का खर्चा आ सकता है फ्रेंड्स, वो इस थेरेपी के माध्यम से चालीस लाख रुपए में ही कवर हो सकता है। देखिए थेरेपी क्या है, कैसे काम करती है, इसको समझते हैं। तो ये जो उपचार का माध्यम है फ्रेंड्स, ये जो थेरेपी है, इसमें मानव की टी कोशिकाओं को निकाला जाता है। जो भी कैंसर पेशेंट है उसकी टी कोशिका को निकाला जाता है। यहाँ पर टी सेल के बारे में भी हमें पता होना चाहिए, ये एक तरह का इम्यून सिस्टम सेल होता है फ्रेंड्स। इसको निकालकर प्रयोगशाला में इसमें चेंजेस किए जाते हैं और वापस जो कैंसर पेशेंट है उसकी बॉडी में इसे वापस डाला जाता है ताकि वो जो सेल है पर्टिकुलर, वो जो टी कोशिका है वो कैंसर कोशिकाओं पर हमला कर सके। तो प्रयोगशाला में इसे चेंज किया जाता है, लेबोरेटरी में इसे चेंज किया जाता है, पावरफुल बनाया जाता है ताकि ये कैंसर सेल्स को खत्म कर सके। यहाँ पर यह समझिएगा कि टी कोशिकाएं जो होती हैं रोगी के रक्त से ली जाती है, मतलब ब्लड से ली जाती है, और बाद में इसे फिर से कैंसर के इलाज के लिए रोगी में इंजेक्ट किया जाता है ताकि वो कैंसर कोशिकाओं से लड़ सके। तो ये पूरी थेरेपी कहलाती है कार टी सेल थेरेपी। किसके इलाज के लिए उपयुक्त है? तो ये कैंसर डिसीज के इलाज के लिए उपयुक्त है। याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने 9 फरवरी के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए फैक्ट शीट को आगे लेकर चलते हैं और आज की फैक्ट शीट में हम अगस्त मंथ के जितने भी वन लाइनर करंट अफेयर हैं उनको यहाँ पर एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। 16 अगस्त 2023 को केंद्र ने एलआईसी के प्रबंध निदेशक के रूप में आर दुरई स्वामी को नियुक्त किया। 16 अगस्त 2023 को राजस्थान राज्य के मुख्यमंत्री ने अन्नपूर्णा खाद्य पैकेट योजना की शुरुआत की थी। 16 अगस्त 2023 को इंग्लैंड के क्रिकेटर स्टीवन फिन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया। 17 अगस्त 2023 को भारत में तमिलनाडु के चेन्नई में पहली बार night street racing circuit launch किया गया। इसके बाद 17 अगस्त 2023 को झारखंड के मुख्यमंत्री ने अबुआ आवास योजना की घोषणा की। भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र तमिलनाडु राज्य में खोला जाएगा। 17 अगस्त 2023 को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का जॉर्ज लेडली पुरस्कार राज चेट्टी को दिया जाएगा। 17 अगस्त 2023 को व्यसन मुक्त बंगाल अभियान की शुरुआत भारत की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के द्वारा की गई। 17 अगस्त 2023 को श्रीलंका के ऑलराउंडर वानिंदु हसरंगा ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। 18 अगस्त 2023 को डोप टेस्ट में फेल होने पर दूती चंद पर चार साल का प्रतिबंध लगाया गया। ये सभी वन लाइनर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगस्त ये सभी वन लाइनर अगस्त मंथ से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझा था, यहाँ पर इसे हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहला देखिए, जल प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण संशोधन विधेयक 2024 जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम 1974 में संशोधन के लिए लाया गया है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस हर साल 28 फरवरी को मनाया जाता है। 2024 में विकसित भारत के लिए स्वदेशी तकनीक राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की थीम है। भारत के सबसे बड़े थिएटर फेस्टिवल का नाम भारत रंग महोत्सव रखा गया। भारत के सबसे बड़े थिएटर फेस्टिवल का नाम भारत रंग महोत्सव है। यमन देश के नए प्रधानमंत्री अहमद अवध बिन मुबारक नियुक्त किए गए। हाल ही में electricity 2024 report international energy agency के द्वारा प्रकाशित की गई। साहित्यकार फारूक नाजकी का हाल ही में निधन हो गया। इन्हें 1995 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसके बाद आइए, भारत म्यांमार सीमा के मध्य की लंबाई सोलह किलोमीटर है। इंडियन गवर्नमेंट भारत और म्यांमार की सीमा पर बाण लगाने की योजना बना रही है। हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने सुपर अर्थ टीओआई 715 बी की पहचान की है। सर्वाइकल कैंसर से सुरक्षा के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट 9 से लेकर 14 वर्ष तक की बच्चियों को सर्वाइकल कैंसर की वैक्सीन मुफ्त में लगाने जा रही है। और लास्ट देखिए, हाल ही में बापू टावर का इनोग्रेशन भारत के बिहार राज्य के पटना में किया गया। ये सभी करंट अफेयर लास्ट डे के सेशन में हमने डिटेल में समझे थे। अब आ जाइए आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लीजिए। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। लास्ट डे के सेशन में भी हमने इसे डिस्कस किया था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।